नमस्ते बच्चों, जैसा कि हम लोगों ने पिछले दिन पढ़ा था, कछा दो, हिंदी साहित्य, पाठ दो, मोटी वक्री, उसमें आपको कठीन शब्द लिखाया था, और शब्द अर्थ लिखाया था, और दो प्रश्ण हम लोगों ने लिख लिया था, आपने याद किया न आज है प्रश्णती, भूरे बैल ने लाल बैल से क्या शिकायत की, इसका उत्तर है, भूरे बैल ने लाल बैल से शिकायत करते हुए कहा, कि वे हर समय कितनी मेहनत करते हैं बैल लोग कितनी मेहनत करते हैं वहां उन्हें केवल वहां मतलब किसान उन्हें केवल खाने में भूसा और हरी घास देता है ये है एक प्रशन ती अब है प्रशन चार लाल बैल ने भूरे बैल को क्या समझाया इसने ये शिकायद कर रहे थे ना भूरे बैल लाल बैल से शिकायद कर रहे थे तो अब जो है लाल बैल ने भूरे बैल को क्या समझाया लाल बैल ने भूरे बैल को समझाते हुए कहा कि हमारा मालिक उसे मालिक जो हमें खाने में दे रहा है ठीक दे रहा है किसान उन लोग को जो खाने को दे रहे वो ठीक दे रहा जो मिल रहा है उसी में संतुष्ट रहना सीखो हम लोगों को जो हमारे पास है हमको उसी में संतुष्ट रहना चाहिए उसी तरह लाल बैल ने भूरे बैल को समझाया ठीक है अब आप क्या ग्रिह कारेंगे पाठ दो के प्रशन उत्तर याद करके लिखेंगे प्रशन 4 है एक दो तीन चार प्रशन मोटी बकरी के आपने लिखा है वो चारो प्रशन याद करके कॉपी में लिखेंगे ठीक है बच्चों